हेलो तो दोस्तो कैसे हो दोस्तो अलबर्ट आइंस्टाइन का IQ लेवल 150 एक सो पचास था इसलिए उनको बहुत बड़ा जीनियस इंसान माना जाता है किसी इंसान का IQ लेवल जितना ज्यादा होगा, उस इंसान का मैंड भी उतना ही ज्यादा logical और समझदार और तेज होगा लेकिन सबसे बड़ा question ये है कि क्या आपको अपना IQ लेवल पता है कि आपका IQ स्कोर कितना है IQ लेवल पता करवाने के लिए IQ test करवाना पड़ता है जाएंगे, हर questions के कुछ options होंगे, उन options में से एक option ठीक होगा, आपने count करते जाना है कि आपने कितनी बार ठीक option को select किया है, question number 1, 8000 के आदे का चुथाई हिसा कितना होता है, option A 500, option B 1000, option C 2000 दोस्तों, अगर आप 8000 का आदा करते हैं, तो आपके पास 4000 आ जाएगा, और अगर आप 4000 का चौथा हिसा लेते हैं, तो वो 1000 बनेगा, इसलिए option B ठीक option है, question number 2, इन में से कौन सी shape, आपको बाकी shapes से अलग नजर आ रही है, बाकी shapes के साथ फिट नहीं बैठती, वो कौन सी shape है? दोस्तों, अगर आप goal के साथ देखोगे, तो आपको मलूम होगा, ये जो पहले वाली shape है, इसको ही flip करके यहां पर दिखाया गया है, और इसी shape को बाद में flip करके यहां पर इस तरह दिखाया गया है, और ये shape भी flip हुई है, ये चारों shape एक जैसी ही हैं, लेकिन बस flip की हु लेकिन दोस्तों, अगर आप बात करें इस shape की, तो इस shape में ये जो arrows हैं और square और circle है, इसकी position ही change हो जाती है, इसलिए ये shape बाकी shapes के साथ fit नहीं बैठती, सही answer ये वाली shape था, अगर आपको ये पता चल गया था, तो क्या ही बात है, question ये थोड़ा सा मुश्किल था, question number 4, द दोस्तों, सही जवाब है ये वाला, अगर आप गोर के साथ समझेंगे, तो आपको समझ आ जाएगा, कि पहले ये arrow इस position में था, फिर ये इदर चला गया और अब अगली position ये वाली ही होगी, दोस्तो, question number 4 है, अगर उंगलियां हाथ से हैं, तो पत्ते किस से होंगे, option A, टहनी से, option B, दरखत से, या option C, फूल से, दोस्तो, सही जवाब है टहनी से, जिस तरहां उंगलियां हाथ पे लगी होती हैं, इसी तरहां पत्ते टहनी पे लगे होते हैं, question number 5, दोस्तो, आप इन नंबर्स को अच्छी तरहां से देखें, और अपनी सोच समझ से, पूरी अच्छी तरहां से बताएं, कि जहां पर कार खड़ी है, वहाँ पर कौन सा पार्किंग नंबर होगा, दोस्तो, ये उल्टे सीधे सवालाथ ही हमारे दमाग के बारे में बताते हैं, बाज उकात हम जवाब मलूम करने के लिए भी सवाल को उल्टा कर देते हैं, तांकि जवाब पता चल सके, अगर आप अपनी स्क्रीन को उल्टा करके देखेंगे, तो आपको नजर आएगा, कि सबसे पहला नंबर 91 है, फिर 90 है, फिर 89 है, फिर 88 है, और फिर यहां पर 87 होगा, और ये आगे वाला 86 है, लेकिन आपको उल्टा नजर आ रहा था, दोस्तो, शायद इस सवाल का जवाब सब लोगों के पास ना हो, क्योंकि हम सब लोगों के पास कार भी तो नहीं होती, लेकिन सब लोगों के पास 30 रुपै कभी ना कभी ज़रूर होते हैं, इसलिए, क्वेस्टन नमबर 6 के अंदर आपने बताना है, कि 30 रुपै का 20% कितना बनता है, option A, 5 रुपीज, option B, 6 दोस्तो इसका सही जवाब है 6 रुपीज, क्वेस्टन नमबर 7, एक से लेकर 50 के दरम्यान कितनी बार 5 का डिजिट आता है, option A, 4 बार, option B, 5 बार, option C, 6 बार दोस्तो 5, 15, 25, 35, 45, इन में से हमें 5 बार 5 मिलता है, और चटी बार 5 नमबर 50 के अंदर आता है, और ये टोटल 6 डिजिट बन जाते हैं, इसलिए अगर आपका जवाब 6 था तो आप एकदम राइट है question number 8, अगर दो दिन बाद सौमवार है, तो कल क्या था? option A, हफ़ता, option B, जुमा या option C, जुमेराद question number 9, दोस्तो अगर हम उमर को रामू कहें, तो फिर 46251 को क्या कहेंगे? option A, 26451, option B, 12654, या option C, 15264 दोस्तो, IQ टेस्ट करते हुबे, कभी कबार तस्वीर को उल्टा कर दिया जाता है, लेकिन कभी कबार अलफास को भी उल्टा कर दिया जाता है गोर से देखिए, उमर को उल्टा करके रामू बनता है, इसी हिसाब से अगर आप 46251 को उल्टा करेंगे, तो 15264 आएगा कोमेंट सेक्शन में जाके बताईए का कि आप मेंसे किस-किस को पता चल गया था, कि जवाब ये वाला है यानि कि एक के बाद दो आता है, दो के बाद चार आता है, चार के बाद साथ आता है और इसी तरहां आपने बताना है कि 16 के बाद क्या आएगा, आपको बड़ी अच्छी तरहां ये सबसे मुश्किल परस्चन है गोर से पहले इसको समझना पड़ेगा विडियो को पोस्ट कर लें और बताएं कि 16 के बाद क्या आएगा दोस्तो राइट आंसर है 22, दोस्तो इस सीकनेस को कैसे समझे मैं अभी बताता हूं एक कौन सी पॉजीशन पर है, पहली पॉजीशन पर है, आपने पहली पॉजीशन और एक इन दोनों को जमा कर दिया 2 आगया दो कौन सी position पर है, दूसरी position पर है, दो में आपने दूसरी position को जमा कर दिया, चार आ गया अब चार कौन सी position पर है, तीसरी position पर है, आपने चार में तीन, यानि के तीसरी position को जमा कर दिया तो साथ आ गया, अब साथ कौन सी position पे है, चोती position पे है, अगर आप ने साथ में 4 जमा कर दिया तो 11 आ गया, अगर इसी तरह आप 16 में 6 जमा करेंगे, तो 22 आ जाएगा, आप में से किस का answer ये ठीक है, नीचे जाके जरूर लिखेगा कि question number 10 जो है हमने बिल्कुल solve कर लिया था क्योंकि दोस्तो आपके जवाबाद सिर्फ और सिर्फ अभी तक आपको पता है, लेकिन अगर आप comment section में लिखेंगे तो बाकी सब लोगों को भी पता चल जाएंगे, और दोस्तो अब बारी है results की, दोस्तो अगर आपके जवाबाद 0 से लेके 4 के दरम्यान correct है, तो आपका IQ level below average है, आप जैसे इस दुनिया में 23% और लोग हैं जिनका IQ level इस जगा पर है, आपकी IQ level की range 85 से लेके 89 के दरम्यान में है, आप यह अपने जहन में रखें कि आपका IQ level 85 से 89 के दरम्यान में है, अगर आपने 5 से लेके 6 जवाबाद ठीक दिये हैं, तो आपका IQ level average है, आपका IQ level 90 से लेके 115 के दरम्यान में है, और पूरी दुनिया में आप जैसे 65 फीसद लोग हैं, जिनका IQ level 90 से लेके 115 के दरम्यान में है, अनि के सबसे ज़्यादा लोग इसी section में होंगे, जिनके 5 से 6 के दरम्यान में ठीक होंगे, लेकिन लेकिन दोस्तों अगर आपके 7 से 8 इससे भी बाद और भी उपर अगर आपके 9 से 10 जवाबाद ठीक थे तो दोस्तों आप एक जीनियस इंसान हो, आइंस्टाइन की IQ लेवल से भी ज्यादा आपका IQ लेवल हो सकता है, उसके लिए आपको लंबा जोड़ा टेस्ट देना पड़ेगा, जिससे पता चलेगा कि आपका IQ लेवल कितना ज्यादा है, आप एक जीनियस इंसान हो, आपका IQ लेवल 130 से उपर है, 130 के उपर वो किसी जगा भी हो सकता है, 150 पे भी हो सकता है, आप जैसी लोग इस दुनिया में सिरफ और सिरफ 2% है यानि कि 100 लोगों के बाद आप जैसे 2 लोग पैदा होते हैं दोस्तो IQ test सिरफ और सिरफ आपकी logical और analytical thinking के बारे में बताता है आप किस तरह shapes को, patterns को recognize करते हैं इस चीज़ के बारे में बताता है लेकिन IQ test आपकी creativity के बारे में कुछ नहीं बताता कि आप कितने ज्यादा creative हो, कितने ज्यादा emotional हो इसलिए IQ test से आप यह नहीं पता कर सकते कि आप कितने ज्यादा कामयाब होंगे दोस्तों आपकी जो कामयाबी है वो इस चीज़ पर depend करती है आप कितने ज्यादा action लेते हैं, अगर आप action नहीं लेते हैं टाल मटोल करते रहते हैं, तो आप नकाम हो जाएंगे इसी चीज़ पे मैंने पिछली वीडियो बनाई है जिसके अंदर मैंने 10 rules बताए हैं जिससे कि आप कभी भी टाल मटोल नहीं करोगे और अपने कामों को बड़ी जल्दी के साथ करते रहोगे उस वीडियो को आपने लाजमी देखना है यह उपर आ रही है, यहाँ पर क्लिक करके भी देख सकते हैं मेरे YouTube चैनल हमजा जवेत पे जाएं, वहाँ से भी जाके देख सकते हैं मैं आपको अपनी किसी पिछली वीडियो में मिलता हूँ जो आप मेरे YouTube चैनल पे जाकर देखेंगे ओके बाई, अलाहाफेस